नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Commerce Hix में। आज मैं आपको HRM के कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक करवाने वाली हूँ जिससे 99% आपके काफ़ी सारे क्वेश्चंस कवर होंगे। पिछले साल की बात करें तो 6 क्वेश्चन आपके आए हुए थे इसके अंदर। HRM में से 6 क्वेश्चन बहुत बड़ी बात है, और मार्केटिंग में से भी 6-7 क्वेश्चन। तो आप ये मान के चलिए कि एक मार्केटिंग का टॉपिक और HRM का टॉपिक आपने बिल्कुल भी नहीं छोड़ना, बिल्कुल भी। मार्केटिंग की कम से कम 10 वीडियो मैंने पिछली अभी डाली हुई है, मैं एक बार प्लेलिस्ट में डाल दूंगी पर्टिकुलर मार्केटिंग के नाम में से, उसमें आप देख लीजिएगा लगभग सारे टॉपिक्स जो हैं, जो प्रीवियस ईयर में आपके क्वेश्चंस आए हुए हैं, क्या प्राइसिंग है, क्या कस्टमर बिहेवियर है, क्या लाइफ साइकिल है प्रोडक्ट की, वो सब डाले हुए हैं, आप उसको देख लीजिएगा। HRM का हम करवाएंगे आपको। पहले मैं आपको कुछ जो क्वेश्चन कैसे आए हुए हैं उसका कैसे आंसर बनता है, कुछ कंसेप्ट है। धीरे धीरे एक इसके बाद जो एक और वीडियो आएगी जिसमें मैं आपको, अ, कुछ जो फंक्शंस हैं HRM के वो काफ़ी सारे रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट पॉइंट वो भी करवाऊंगी। लेकिन ये वाली वीडियो भी आपने पूरी एंड तक देखनी है, एक एक पॉइंट आपका इंपॉर्टेंट है, देखिएगा एक बार ध्यान से। पहले, अ, एक क्वेश्चन है आपका, authorised and authorised illegal strike when existing contract. मतलब क्या है कि हम लोग किसी कॉन्ट्रैक्ट के अकॉर्डिंग काम कर रहे हैं लेकिन फिर भी इलीगल स्ट्राइक हो जाती है। मतलब कि मान लो हम लोगों ने एक कॉन्ट्रैक्ट के अकॉर्डिंग काफ़ी सारे लेबर हैं वो काम कर रहे हैं कि आपको ऐसे ऐसे काम करना है, पूरे साल के अंदर आपको इतना काम करना पड़ेगा, ये आपकी सैलरी मिलेगी, ये आपकी टर्म एंड कंडीशंस हैं। लेकिन फिर भी अगर कोई लेबर इलीगली स्ट्राइक कर देता है तो उसको क्या बोला जाता है? तो देखिएगा, एक है विसल ब्लोइंग है, एक है वाइल्ड कार्ड स्ट्राइक, एक है वेस्टिंग राइट और एक है जी पेन डाउन स्ट्राइक। हर एक पॉइंट को एक्सप्लेन करूंगी क्योंकि एक एक पॉइंट के अंदर एक एक टॉपिक है आपका। तो देखिएगा, सबसे पहले है विसल ब्लोइंग। तो विसल ब्लोइंग का मतलब क्या होता है? विसल बजाना। अगर कोई भी ऐसा इंसिडेंस हो जाता है, जैसे कि बैंक के अंदर विसल रखी होती है, एक सायरन होता है कि जैसे ही पता लगा कुछ मिस हैपनिंग हो रही है, मान लो चोरी हो रही है, कोई मतलब कि आग वगैरह लग गई, लोकर खुला रह गया, कुछ भी ऐसे पार्ट्स जो हैं ऐसा कुछ हो जाता है तो विसल ब्लो करने लग जाती है, पता चल जाता है कि भाई कुछ, अ, अनहोनी हुई है, कुछ मिस हैपनिंग हुई है। जेल में भी इसी तरह से विसल ब्लोइंग होती है, कोई कैदी भाग जाता है तो विसल बज जाती है। फैक्ट्रीज में भी ऐसे ही होता है, किसी एम्प्लॉयज ने कुछ गलत कर दिया या फिर कुछ आग वाग लग गई, मशीनरी खराब हो गई या फिर कुछ ऐसा स्ट्राइक वगैरह हो गई, तो वो क्या है, विसल ब्लोइंग का पार्ट है। विसल ब्लोइंग का मतलब है कि कोई ऐसा अनफेयर इवेंट होना, अनफेयर कोई भी ऐसी एक्टिविटी होना जो कि हमारे बिजनेस के लिए सही नहीं है, तो उसमें क्या होगा, ऑटोमेटिकली विसल जो है वो ब्लो करेगा, उसको बोलते हैं विसल ब्लोइंग। तो ये तो है नहीं इसका।
उसके बाद एक आपका वेस्टिंग राइट। वेस्टिंग राइट का मतलब क्या होता है कि मान लो मैं प्रॉपर्टी लेना चाहती हूँ, मैं प्रॉपर्टी लेना चाहती हूँ, मैं थर्ड पार्टी हूँ किसी और पार्टी से, मैं जब तक उस पार्टी अगर मान लो हाँ नहीं करती दूसरी वाली पार्टी, तो मैं उस पार्टी से एसेट नहीं ले सकती हूँ। तो वो क्या होता है वेस्टिंग राइट, यानी कि वेस्टिंग राइट का मतलब होता है एक ऐसी पावर, एक ऐसी पोजीशन, एक ऐसा राइट जिसके तहत थर्ड पार्टी हमसे बिना किसी हमारी कंसेंट के हमसे एसेट नहीं ले सकती है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं वेस्टिंग। वेस्टिंग राइट, राइट का मतलब हो गया अधिकार, प्रॉपर्टी के ऊपर जो अधिकार होता है। तभी तो कहते हैं कि रजिस्ट्री हमारे नाम पे जा कर ले, तू क्या करेगा, दुकान तो मेरे नाम पे क्या कर लेगा, तो वो सब चीजें होती है जो कि वही क्या होता है, एक वेस्टिंग राइट होता है। उसके बाद है अगला आपका pen down strike. Pen down strike क्या होती है? पेन डाउन स्ट्राइक का मतलब क्या होता है, नाम से ही समझ में आ रहा है कि पेन छोड़ दिए हमने, लेकिन हमने कोई हंगामा नहीं करना, हमने कोई शोर नहीं मचाना। हम अगर पीसफुली स्ट्राइक करते हैं, अगर हमारी कोई डिमांड है, मान लो हम लेबर हैं और हम डिमांड कर रहे हैं किसी पर्टिकुलर एक ऐसी चीज़ की, सैलरी की, वेजेस की, बोनस की, किसी भी चीज़ की, लेकिन हम ऐसा कोई शोर नहीं मचा रहे, हमने क्या है, हमने कुछ भी ऐसा नहीं किया कि जिससे हमारे जो मतलब कि हमारी जो फैक्ट्री है, हमारी ऑर्गेनाइजेशन है, हमारी संस्था है, उस पे किसी भी प्रकार की आंच आए, कोई शोर मचे, कुछ भी हो। सिर्फ हमने अपने पेन डाउन कर दिए, मतलब कि हम अब ऐसा कोई काम नहीं कर रहे हैं, पीसफुली स्ट्राइक जिसको बोला जाएगा वो है पेन डाउन स्ट्राइक। अगला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो इसका आंसर रहने वाला है, वो है जी wild card strike. Wild card strike का मतलब ही यही होता है कि जब हम किसी कॉन्ट्रैक्ट में काम कर रहे हैं तो हम अपने कॉन्ट्रैक्टर से, अपने ओनर से, अपने यूनियन एसोसिएट से, अपने लीडर से उससे नहीं पूछेंगे कि हमें स्ट्राइक करनी है, ना ही हम उसको बताएंगे और चुपचाप अपनी स्ट्राइक कर देंगे। तो वो क्या होता है, इलीगली स्ट्राइक होती है, वाइल्ड कार्ड स्ट्राइक बोला जाता है इसको, वाइल्ड कार्ड स्ट्राइक, ध्यान रखिएगा। ये चार पॉइंट हो गए आपके, तो ध्यान रखना है हमने। अब हो सकता है क्वेश्चन विसल ब्लोइंग में से आ जाए, हो सकता है वेस्टिंग राइट में से आ जाए, पेन डाउन स्ट्राइक में से। पेन डाउन स्ट्राइक का मतलब होगा पीसफुली। उसके बाद अगला क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत बार आया है, जॉब इवैल्यूएशन के बारे में पूछा जाता है। तो देखिएगा, enhancing job by giving employment more opportunity to work. मतलब क्या होता है कि जो वर्कर काम कर रहा है किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, उसको हम और अपॉर्चुनिटीज दें कि आप इस काम को करें, साथ ही साथ हम आपकी एफिशिएंसी को इम्प्रूव करेंगे by training, by special training. तो वो क्या होता है, जॉब एनरिचमेंट होता है, जॉब एनरिचमेंट। और इसके अंदर ऑप्शन देख लीजिएगा क्या क्या है, जॉब एनरिचमेंट है, जॉब इवैल्यूएशन है, जॉब स्पेसिफिकेशन है और जॉब फेयर है। मैं सबको बताऊंगी आपको। तो ये भी आ सकता है कि जॉब इन, इन जो जॉब इनरिचमेंट है, जो इन जॉब इनरिचमेंट है वो कैसे हो सकता है, तो वो कैसे होगा, स्पेशल ट्रेनिंग से होगा। जैसे कई जो आ, मतलब पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं अपॉइंटमेंट के टाइम पे ही पहले ट्रेनिंग कराती हैं, उसके बाद ही वो आगे उसी सीट पे बिठाएँगी कि पहले आपकी पंद्रह दिन की महीने की ट्रेनिंग होगी। जैसे जनरली बैंक में होता है, इंश्योरेंस कंपनीज में होता है, किसी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन में जिसका हम काम नहीं जानते कुछ भी, हम वहाँ आके खड़े हो जाएँगे तो नहीं हो पाएगा। तो वो पंद्रह दिन एक महीने की ट्रेनिंग देंगे, उसके बाद ही वो काम हो पाएगा। तो जॉब इनरिचमेंट, जॉब इवैल्यूएशन क्या होता है? जॉब इवैल्यूएशन आपने आ, वैसे ही अप्रेजल के टाइम पे होता है जॉब इवैल्यूएशन। आपने जो काम किया है क्या आप उसको जस्टिफाई कर रहे हो, आपकी वर्किंग एफिशिएंसी के अकॉर्डिंग आप काम कर रहे हो, आप डिजर्विंग हो उस चीज़ के लिए, तो उन सबको हम लोग क्या बोलते हैं, जॉब इवैल्यूएशन। बहुत इंपॉर्टेंट है। जॉब स्पेसिफिकेशन, जॉब स्पेसिफिकेशन का मतलब क्या होता है, जैसे हम लोग कभी कहीं इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं तो हमें पर्टिकुलर एक फॉर्म मिलता है कि हम कौन से, जैसे जॉब टाइटल भी बोला जाता है, जॉब स्पेसिफिकेशन है कि हमने किस पर्टिकुलर काम को हम करना चाहते हैं या हमारे अंदर जो एबिलिटी है हमने ये ये काम किए हुए हैं। कई बार ये भी होता है, जैसे अप्रेजल के टाइम पे भी होता है कि जॉब स्पेसिफिकेशन मतलब आप अपनी जॉब स्पेसिफाई करो कि आप क्या-क्या काम कर रहे हो, तो एक लंबी सी लिस्ट होगी, उसके अंदर काफ़ी सारे जॉब जो जो हम काम कर रहे होंगे। जैसे मान लो कोई अगर प्रोडक्शन का काम करता है तो प्रोडक्शन से रिलेटेड लिखेगा, सेल का है तो सेल से, परचेज का है तो मतलब उस पर्टिकुलर डिफाइन करेगा कि ये ये काम मैं कर रहा हूँ, ये मेरी स्पेशलिटी है और मैं ये काम कर भी सकता हूँ, भाई मुझे ये काम असाइन हुआ, मैं इससे रिलेटेड ये ये काम कर रहा हूँ। मान लो पब्लिक डीलिंग का है तो पब्लिक डीलिंग में मैं हर प्रकार की पब्लिक को डील कर रहा हूँ। मान लो लोन वाला कोई आ जाता है पर्सन बैंक में है तो लोन वाले को भी, क्रेडिट कार्ड के लिए आ रहा है, कोई डेबिट कार्ड के लिए आ रहा है, सबको मैं डील करता हूँ। तो वो सब क्या हो जाएगा, जॉब स्पेसिफिकेशन। फिर है आपका जॉब फेयर। देखिए जॉब के लिए हम लोग ट्राई कर रहे हैं, ये भी एक ऐसी जंग है जॉब की ही, तभी आप, मैं आपको पढ़ा रही हूँ और आप मेरी वीडियो देख रहे हैं। तो जगह जगह पे जॉब के फेयर्स भी लगते रहते हैं। जॉब फेयर लगते हैं मतलब कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को अगर जॉब की ज़रूरत होती है, मतलब कि जो वर्कर्स की ज़रूरत होती है, तो वो जॉब फेयर लगाता है कि आप आइए और अपना इंटरव्यू दीजिए और साथ के साथ आपका सिलेक्शन हो जाएगा। गवर्नमेंट भी कई बार जॉब फेयर लगाती है, जैसे कई बार कुछ नेता वगैरह आते हैं, वो कहते हैं कि हम एक जॉब फेयर लगाएँगे और जो पर्टिकुलर कैंडिडेट्स हैं अपना नाम फिल करें, अपना बायोडाटा लेके आप आइए इंटरव्यू दीजिए, अगर आप एलिजिबल होंगे तो हम आपको जॉब मतलब अपॉइंट कर देंगे, आपको रिक्रूट कर देंगे। तो वो क्या होता है जी, जॉब फेयर। ठीक है, ध्यान रहेगा ये भी आपको, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन आपके पिछले साल में आए हुए थे, छह क्वेश्चन आए हुए थे। फिर उसके बाद है एक पर्टिकुलर जो पॉइंट है आपका, ये नहीं, ये क्वेश्चन पूरा नहीं है, मैं ये, ये वाला करवाऊंगी आपको। फाइनेंशियल प्रोटेक्शन, ऐसा कौन सा एक हथियार है, एक ऐसा कौन सी पॉलिसी है जिसमें ये कहा जाता है कि हम आपको फाइनेंशियली प्रोटेक्ट करेंगे। तो उसमें ऑप्शन दिए हुए थे, एक ऑप्शन था हेलो एरर, एक था हेलो इफेक्ट, एक गोल्डन पैराशूट और एक डाउन साइजिंग। तो देखिएगा हेलो इफेक्ट और हेलो एरर क्या है, पहले आप हेलो एरर को जानेंगे तो इफेक्ट साथ के साथ हो जाएगा। देखिएगा कई बार क्या होता है कि हम किसी पर्सन को पर्टिकुलर नाम से नहीं जानते, उसके वर्क से नहीं जानते, हमें नहीं पता कि वो क्या काम कर सकता है, उसकी एबिलिटी क्या है, उसकी डिजर्विंग क्या है, लेकिन हम उसे देख के आइडिया लगा लेते हैं। जैसे कि कोई पर्सन अगर इंटरव्यू देने के लिए आया, वो सूटेड बूटेड है और हमने उसे मतलब कि दो चार अक्षर जो दो चार वर्ड हैं वो इंग्लिश के बोल रहा है, तो हम ये एज्यूम करेंगे कि इसको अच्छी खासी नॉलेज होगी, एजुकेटेड पर्सन होगा, इसे सारी इंग्लिश आती होगी, लेकिन बाद में पता चलता है कि कुछ और ही हो गया। तो अकॉर्डिंग टू पर्सनालिटी जब हम कुछ ऐसा उस पर्सन के लिए रेटिंग कर देते हैं अप्रेजल के टाइम में, हम ऐसा कुछ या तो उसकी पर्सनालिटी के अकॉर्डिंग उसके ज़्यादा नंबर लगा देते हैं या हम उसकी पर्सनालिटी के अकॉर्डिंग कम नंबर लगा देते हैं, तो सही नंबर नहीं लगाते। इस तरह से ये क्या होता है, हेलो एरर होती है। तो इफेक्ट क्या होगा, इफेक्ट भी यही आ गया। अगर हमने उसको देखा, हेलो एरर का मतलब है कि हमने उसको देखा और हमने गलत एक इल्यूजन जो है अपने मन में बिठा लिया भ्रम की ये तो बंदा बढ़िया ही होगा, और उसका जो इफेक्ट क्या है उसके नंबर बढ़िया के हिसाब से हमने नंबर लगा दिए जबकि उसकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है। और हो सकता है कि हमने उसकी पर्सनालिटी को देख के उसके नंबर कम लगाए हों जबकि वो वर्किंग में ज़्यादा अच्छा हो, वो देखने में अच्छा ना हो। तो ये एरर तो हो गई कि हम जो अपने मन में एक फिट कर लेंगे बात को, और इफेक्ट क्या हो गया, उसका इफेक्ट ये होगा या तो हम उसके नंबर ज़्यादा लगाएंगे या कम लगाएंगे, ये होता है इसका होलो इफेक्ट। फिर है गोल्डन पैराशूट। गोल्डन पैराशूट एक ऐसी एक टेक्निक होती है, एक ऐसा लुभावना सा एक हथियार होता है, ये कह सकते हैं कि एम्प्लॉयर के पास, कि वो क्या कहता है कि मान लो अगर किसी कारण से हमारा इंस्टीट्यूट, आप इतनी बड़ी जॉब को छोड़ के आ रहे हो और हमारी खुद की स्टेबिलिटी नहीं है और हम आपको रख रहे हैं, तो अगर in case company wind up हो जाती है, इन केस आपकी ट्रांसफ़र होती है, इन केस कोई ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है, आपको जॉब छोड़नी पड़ती है, तो आपको कंपनसेशन मिलेगा, एक पर्टिकुलर फाइनेंशियल असिस्टेंस आपको मिलेगा। तो वो क्या होता है हमारा गोल्डन पैराशूट, एक ऐसा फाइनेंशियल पोजीशन जो हमें इन फ्यूचर में हमारे लिए सेफ जोन में रखेगा हमको। फिर उसके बाद है डाउन साइजिंग। डाउन साइजिंग का मतलब होता है जनरली तो बड़ी फाइनेंशियल जो मतलब कि ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं उनमें तो ये होता नहीं है, छोटी स्मॉल टाइप की जो इंडस्ट्रीज होती हैं, शॉप्स होती हैं, ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, उनके अंदर क्या होता है कि कई बार कंपनी वाइंड अप पे पहुंच गई मान लो, तो एंड तक उस पर्सन को हम उस नाम को रखेंगे कि ये पर्सन हमें एंड तक चाहिए, या फिर कंपनी को मतलब कि रख डाउन साइजिंग मतलब कि कंपनी में कोई लॉस चल रहा है, हम कंपनी को बंद करना चाहते हैं, अपने ऑर्गेनाइजेशन को बंद करना चाहते हैं, तो हम टर्मिनेशन की लिस्ट के अंदर जितने नाम लिखेंगे कि ये हमने टर्मिनेट करने हैं या हमने ये एंड तक रखने हैं, वो जो हम लिस्ट बनाएंगे ना, वो लिस्ट बनाने का जो प्रोसेस होता है वो क्या है, डाउन साइजिंग है। ध्यान रखिएगा, डाउन साइजिंग। तो इसमें से देखिए आपका फाइनेंशियल प्रोटेक्शन कौन सा हो जाएगा, गोल्डन पैराशूट। भी गोल्डन फाइनेंशियल प्रोटेक्शन वर्ड से ही पता चल रहा है कि गोल्डन पैराशूट है, ठीक है, ध्यान रहेगा आपको। एक और क्वेश्चन है आपका, एक प्रोसेस है, कोई ऐसी प्रॉब्लम हो गई, कुछ ऐसा हो गया, कोई भी ऐसी गलती हो गई, तो अगर हम उसको ठीक करते हैं तो हम क्या ठीक करते हैं, हम हमेशा ही एक पॉइंट देखते हैं, हम अगली पिछली दोनों चीज़ों को देखेंगे, पिछली बार हमने क्या किया था और अब हम क्या कर रहे हैं वो। तो एक हमारे इसके अंदर सॉल्यूशन के लिए मेथड है, एक तो है जी ऑर्गेनाइजेशन लूप, एक है सिंगल लूप, एक है ऑर्गेनाइजेशन लर्निंग और एक है ट्रायल एंड एरर लर्निंग। तो एक बार हम सबको समझ लेते हैं, फिर हम इस क्वेश्चन को कर लेंगे, आसान हो जाएगा हमारे लिए। Trial and error learning, Thorndike ने भी बताया था ट्रायल एंड एरर का जैसे सिस्टम बताया था कि हम लोग कोशिश करते रहेंगे, गलतियां होती रहेंगी, हम एंड तक उस चीज को पाने में सफल हो जाएंगे। जैसे हमने कुछ गलतियां करी एरर एस्टेट के एग्जाम के अंदर, हमने वो गलतियां सिली मिस्टेक कर दी और हम पेपर देखकर आ गए, अब हमने वो गलतियां नहीं करनी है, तो ये क्या है हमारा ट्रायल एंड एरर है। हो सकता है इस बार आपका क्लियर हो जाए। तो ये ट्रायल एंड एरर मेथड ही तो है ना कि हम ट्राई करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, हर साल पेपर देते जा रहे हैं, दो दो नंबर से या एक एक नंबर से रह रहे हैं, तो इस बार वो गलती नहीं करनी। तो ये कौन सा हो गया आपका ट्रायल एंड एरर लर्निंग, हम कोशिश और गलतियों से अपने आप को सुधारते हैं। फिर है आपका ऑर्गेनाइजेशन लर्निंग। ऑर्गेनाइजेशन लर्निंग का मतलब क्या होता है? ऑर्गेनाइजेशन लर्निंग का मतलब होता है कि हम ये एक्चुअल में तो ऑर्गेनाइजेशन लर्निंग का मतलब क्या होता है कि ऑर्गेनाइजेशन लर्निंग के अंदर हम एक ऑर्गेनाइजेशन को समझते हैं, उसके रूल एंड रेगुलेशंस को समझते हैं, उनके काम करने का तरीका समझते हैं, किस तरह का ऑर्गेनाइजेशन है, उसके अकॉर्डिंग ही हमें अपने आप को एडजस्ट करना होता है। तो वो क्या होता है, ऑर्गेनाइजेशनल लर्निंग। डबल लूप का मतलब क्या है कि हम अपने पिछले जो भी हमारा सिस्टम रहा, हम उस गलती के कारण को पकड़ेंगे, फिर हम गलती को ठीक करेंगे। पहले हम उस जड़ तक पहुंचेंगे कि ये गलती हुई तो हुई कैसे। ये होता है डबल लूप कि पहले हम उसके रीजन तक पहुंचेंगे, रीजन तक, फिर उसके बाद उस रीजन को सुधारेंगे, डायग्नोज करेंगे, फिर उसके बाद उसका हल करेंगे उस समस्या का कि ये समस्या दोबारा भी ना आए। तो वो तो हो गया डबल लूप। सिंगल लूप का मतलब क्या होता है कि हम सिर्फ जो प्रॉब्लम हुई है उसको करेक्ट कर दें, पहले हमने जैसे की थी वैसे ही हमने देख के उसको करेक्ट कर दिया, हमें ये मतलब नहीं है कि वो आई कैसे। और डबल लूप में होता है कि हम उसको चेक करते हैं, उसकी तह तक जाते हैं कि प्रॉब्लम आई तो आई ही क्यों, अगली बार आने ही नहीं चाहिए। और इसके अंदर हम करेक्ट तो इसमें करेक्ट करेंगे। तो आप देखो process correcting past routine and present policies, तो पिछले वाले को देखा और इस बार ठीक कर दिया, तो सिंगल लूप है। अगर ये आता कि हम ये चेक करें कि ये मिस्टेक हुई कैसे है, तो आपका डबल लूप आ जाता। ऑर्गेनाइजेशन लर्निंग और ये तो इसके मेथड तो नहीं है, ये वैसे ही इसने ऑप्शन में दिए हुए हैं आपको, ठीक है। उसके बाद अगला है हमारा प्रिसीव फेयरनेस अमाउंट और एलोकेशन, मतलब हम किसी ऐसे पर्सन को जॉब पे जिसको रखा हुआ है, हम एक पर्टिकुलर एक एलोकेशन कर रहे हैं, अमाउंट दिया जा रहा है, उसको रिवार्ड दिया जा रहा है, उसको एक्स्ट्रा अमाउंट, जैसे उसने कोई भी एक अचीवमेंट करी, मान लो हमने उसको प्रोडक्शन का टारगेट दिया कि थाउजेंड यूनिट का प्रोडक्शन करना है, उसने थाउजेंड से ज़्यादा कर दी, तो हम उसे रिवार्ड देंगे, इंसेंटिव्स देंगे, अमाउंट्स देंगे अलग से, पर्क्स देंगे, तो वो सब क्या हो गया जी आपका, अ, इसके अंदर पॉइंट आएंगे। तो वो, अ, फेयरनेस अमाउंट एलोकेशन को बोला क्या जाएगा। देखिए एक है हमारा इसके अंदर ऑर्गेनाइजेशनल जस्टिस, एक है हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस, एक है हमारा प्रोसीजरल जस्टिस और एक है इंटरनेशनल, अ, इंटरेक्शनल जस्टिस। तो देखिएगा ये जो चारों पॉइंट हैं उसमें से जो ऑर्गेनाइजेशनल जस्टिस है ये तीनों उसी के पार्ट है। ऑर्गेनाइजेशनल जस्टिस के ही तीन पार्ट हैं। कौन से वाले पार्ट हैं जी? एक तो है जी आपका डिस्ट्रीब्यूटिव, डिस्ट्रीब्यूटिव, और एक हो गया जी प्रोसीजरल जस्टिस, और एक है हमारा इंटरेक्शनल, इंटरेक्शनल जस्टिस। ये तीनों तो पहले ही बात है, इसके ही पार्ट है। डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस के अंदर क्या होता है कि हम रिवार्ड देते हैं, हम पर्टिकुलर सैलरी बढ़ा देते हैं, वेजेस देते हैं, वेजेस के साथ इंसेंटिव देते हैं, तो वो क्या है डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस। तो ये तो यही कह रहा है कि फेयरनेस अमाउंट और एलोकेशन भी फेयरनेस होनी चाहिए, अगर कोई काम ज़्यादा कर रहा है तो इंसेंटिव मिले, उसको कुछ एक्स्ट्रा पर्क्स मिले, तो डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस इसका आंसर आएगा। लेकिन एक बार ये भी देख लीजिए ये क्या है फिर आपका, प्रोसीजरल जस्टिस और international interactional justice. Procedural justice का मतलब क्या होता है कि अगर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, ट्रेड यूनियन के अंदर, ट्रेड यूनियन और जो लेबर एसोसिएशन है उसमें कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो उसको जब सोल्व किया जाता है तो प्रोसीजरल जस्टिस बोला जाएगा। कोई भी फैक्ट्री के अंदर, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में कोई भी ऐसी प्रॉब्लम आ गई है तो अगर हम उसका सॉल्यूशन ढूंढ लेंगे तो प्रोसीजरल जस्टिस है भी, किसी को भी नुकसान नहीं होना चाहिए, काम होना चाहिए बस। फिर उसके बाद है इंटरेक्शनल जस्टिस। इसका क्या मतलब होता है कि हम लोग जैसे सेम यही है वैसे तो, कि हम एक पर्टिकुलर किसी की एबिलिटी को बढ़ाते हैं, उसको इम्प्रूव करते हैं, कोई ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है तो वो क्या होगा हमारा इंटरेक्शनल जस्टिस बोला जाएगा इसको, इंस्ट्रक्शनल जस्टिस या फिर इंफॉर्मेशनल जस्टिस भी बोला जाता है कि पर्टिकुलर एक पर्सन्स की जो स्किल है उसको इन्फॉर्म करना, फिर उसके बाद उसको उसी के अकॉर्डिंग ही काम देना, उसकी जो एबिलिटी है उसके अकॉर्डिंग उसको जस्टिस देना, मतलब कि वर्क की एफिशिएंसी के अकॉर्डिंग ही उसको जो काम दिया जाएगा। इक्विटी जैसे हो गई भी, इक्विटी होनी चाहिए, समान होना चाहिए, समान काम का जो एक बंटवारा होता है उसको क्या बोलते हैं हम लोग, इंटरेक्शनल अकॉर्डिंग टू उसकी एबिलिटी। मान लो कोई पर्सन है वो काम सेल में डिपार्टमेंट में ज़्यादा अच्छा करता है और उसे हमने अलॉट कर रखा है परचेज से, तो परचेज से हटा के उसको सेल में लगा दिया, सेल वाला कोई ऐसा है तो सेल में से हटा के उसको परचेज में लगा दिया। मतलब ये एक इसका जस्टिस हो गया कि जो उसकी एबिलिटी है उसके अकॉर्डिंग ही उसको काम देना, इक्विटी हो गई, जैसे समानता हो गई, उसी के अकॉर्डिंग ही सामने वाला जितनी सैलरी ले रहा है तो उसको भी उतनी ही सैलरी मिल रही है जो सेम एबिलिटी है, ये होता है इसका मतलब। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एक एक पॉइंट मैंने आपको इसलिए करवाया इसका कि क्या क्या है। 99% इसी में से क्वेश्चन दोबारा आएंगे आपके, घूम फिर के आएंगे। इसमें से जैसे डबल लूप है, सिंगल लूप है, इसके बारे में पूछा जा सकता है आपसे, और job evaluation, job enrichment, specification, job fair, इसमें से आते ही रहते हैं क्वेश्चन। और ये वेस्टिंग राइट, पेन डाउन, आपकी विसल ब्लोइंग बहुत इंपॉर्टेंट है, होलो इफेक्ट, होलो एरर और गोल्डन पैराशूट, डाउन साइजिंग, ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। एक बार फिर से अच्छे से दोबारा से वीडियो को देख के पोज कर करके अपने नोट्स बना लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अगली वीडियो के अंदर भी HRM के जो मेन मेन टॉपिक्स हैं, जैसे फंक्शन है, इसके ऑपरेशनल फंक्शन है, उसके अंदर H R, HRM क्या करता है, अप्रेजल्स के टाइम में क्या क्या गलतियां होती हैं, कौन कौन सी कॉमन एरर आती है, जैसे उसमें हेलो एरर और हेलो इफेक्ट का भी इसमें आता है, और लीनियंट है, कौन कौन सी एरर्स हैं हमारी, वो सब हम अगली वीडियो में बहुत ही एक मैराथन टाइप की जो वीडियो होगी जिसमें H R M, H R M के बहुत सारे टॉपिक आपके क्लियर होने वाले हैं, वो हम लोग करेंगे।
तो HRM की जो क्लास है हमारी दो या तीन क्लासेस के अंदर, वैसे तो कोशिश करूँगी नेक्स्ट क्लास में आपका पूरा का पूरा टॉपिक हो जाए, और मार्केटिंग की जितनी वीडियो है वो मैं प्लेलिस्ट में डाल दूंगी, आप उसमें से देख के उठा लीजिएगा। और अब टाइम इतना कम रह गया है कि हर चीज़ की वीडियो अलग अलग बनाना तो मुश्किल है, तो एक ही वीडियो में चार चार पाँच पाँच टॉपिक डालने की कोशिश करूँगी। जैसे आप लोग कहते हो कि मैराथन, तो मैराथन टाइप में ही हो जाएगा वो। और बाकी फिर भी पिछली जो वीडियोस हैं, जो बयालीस वीडियो की प्लेलिस्ट है, उसको आप फिर से देख लीजिएगा, उसके नोट्स बना लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है वो भी। तो और अपनी तैयारी को फुल जोरों शोरों से रख दीजिए, सिर्फ पाँच ही दिन रह गए हैं, अगले दिन तो आपका पेपर होगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में नई उमंग नई तरंग के साथ। Thank you.